हेलो बच्चों, नमस्कार। आप सभी बच्चों का देव क्लासेस में स्वागत है। आज हम बताएँगे कक्षा नौ के विज्ञान के बारे में। कक्षा नौ के विज्ञान यानी बायोलॉजी, जीव विज्ञान के बारे में बताएँगे। जो केमिस्ट्री और फिजिक्स के क्वेश्चन आंसर है वो हम आपको पहले वीडियो में बता चुके हैं। इसके भी अभ्यास के क्वेश्चन हमने पहले वीडियो में बता दिए हैं, हम पेज नंबर वाइज बता रहे हैं। कई बार ऐसा होता है कि पेज नंबर में जो बीच बीच में क्वेश्चन दिए होते हैं, पेपरों में पूछ लेते हैं, बच्चों को पता नहीं होता है। तो आज हम इसके प्रश्न उत्तर बताएँगे। देखिए पहला प्रश्न क्या है इसमें, ऊतक क्या है? ऊतक चैप्टर का नाम भी ऊतक है, तो वही पूछ रहा है ऊतक क्या होता है। कोशिकाओं का वह समूह, कोशिकाओं का वह समूह जो संरचना में समान होती है। क्या होती है? जो संरचना में समान होती है और किसी कार्य को एक साथ मिलकर संपन्न करती हैं, वो क्या कहलाता है? ऊतक कहलाता है। जो किसी भी कार्य को एक साथ मिलकर संपन्न करती हैं तो क्या कहलाता है? ऊतक कहलाता है। जैसे रक्त, फ्लोएम, पेशी आदि ऊतक के उदाहरण हैं। किसके उदाहरण है ये? ऊतक के उदाहरण हैं। दूसरा प्रश्न क्या है? बहुकोशिक बहुकोशिक जीवों में ऊतकों का क्या उपयोग है? बहुकोशिक जीवों में ऊतकों के, ऊतकों का क्या उपयोग है? इसका आंसर होगा बहुकोशिक जीवों में ऊतक, बहुकोशिक जीवों में ऊतक भोजन का पाचन। क्या करते हैं बहुकोशिक जीवों में ऊतक? भोजन का पाचन, श्वसन, उत्सर्जन, परिसंचरण, गमन, जनन आदि कार्य करते हैं। ये क्या करते हैं? सारी क्रियाएँ बहुकोशिक जीवों में ऊतकों के द्वारा होता है। भोजन का पाचन, श्वसन, उत्सर्जन, परिसंचरण, गमन यानी चलने की गति, जनन आदि प्रक्रियाओं का कार्य करते हैं। देखते हैं अब अगले पेज नंबर के कौन से प्रश्न है। अब हम आपको बताएँगे पेज नंबर इक्यासी यानी एटी वन के प्रश्न उत्तर। इसमें प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण के लिए किस गैस की आवश्यकता होती है? जब प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है तो इसमें किस गैस की आवश्यकता होती है? कार्बन डाइऑक्साइड, यानी प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड, इसका सूत्र होता है सी ओ टू। क्या होता है? C O two. Carbon dioxide gas का सूत्र होता है सी ओ टू। तो इसमें प्रकाश संश्लेषण के क्रिया के लिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस की आवश्यकता होती है। अगला नंबर है पौधों में वाष्पोत्सर्जन के कार्यों का उल्लेख कीजिए। पौधों में जो वाष्पोत्सर्जन पाए जाते हैं उनके कार्य क्या हैं? पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया स्टोमेटा के द्वारा होती है। किसके द्वारा होती है? स्टोमेटा, यानी इसको रंध्र भी बोलते हैं स्टोमेटा को, स्टोमेटा के द्वारा होती है। वाष्पोत्सर्जन की क्रिया के कारण ही पौधों को मृदा से पानी तथा पोषक तत्व अवशोषित करने में मदद मिलती है। क्या होता है? मदद मिलती है। वाष्पोत्सर्जन की क्रिया के कारण ही पौधों में मृदा यानी मिट्टी, पानी तथा पोषक तत्व अवशोषित करने में ही मृदा वो सॉरी मदद मिलती है।
अब हम बताएँगे आपको पेज नंबर तिरासी यानी एटी थ्री के प्रश्न उत्तर। इसमें पूछ रहा है सरल ऊतकों के कितने प्रकार होते हैं। जो सरल ऊतक पाए जाते हैं, पहले पूछ प्रश्न होता है ऊतक कितने प्रकार के होते हैं। ऊतक दो प्रकार के, सरल और जटिल। इसके बाद सरल ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। कितने? तीन, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा। तो पैरेन्काइमा किस प्रकार के ऊतक होते हैं? ये आपका इसमें चित्र बना हुआ है, देख सकते हैं। ये ये पैरेन्काइमा का चित्र है। इसमें अंतराकोश का स्थान है। ये जो चित्र बना हुआ है, ये लाइनिंग लाइनिंग सी, इसके बीच में स्पेस दिया हुआ है, ये कौन सा है? अंतराकोशिक स्थान है। और ये सबसे ऊपर की ओर कोशिका होता है। इसमें जो बीच में छिद्र टाइप हो तो केंद्रक हो गया, और बीच में जो ये लाइनिंग लाइनिंग से गई है, ये मध्य पटलिका होती है। क्या होती है? मध्य पटलिका। और ये जो हरा हरा से दिख रहा है गोल गोल, ये हरित लवक यानी क्लोरोप्लास्ट, इसको हरित लवक को ही क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। और ये लाइनिंग सी है जो, ये है क्या? रसधानियाँ। क्या है यहाँ पे? रसधानी। और ये अंतर कोशिका, प्राथमिक कोशिका भित्ति है जो पहले सबसे होती है, ये कौन सी है? प्राथमिक कोशिका भित्ति। अब है कॉलेनकाइमा। क्या है? कॉलेनकाइमा। अब देखेंगे दूसरे नंबर में आता है कॉलेनकाइमा। कॉलेनकाइमा ऊतक का चित्र कैसा होता है? ये है कॉलेनकाइमा। इसकी ये जो रेड कलर की दिख रही है, ये भित्ति मोटी होती है। क्या होती है इसकी भित्ति? मोटी होती है। अंदर से नीला नीला है ये जो, ये कई जगह ये केंद्रक होते हैं। और ये जो खाली स्थान बीच में पाया जाता है, ये होती है रसधानियाँ। और जो ये लाइनिंग लाइनिंग से गई हैं, ये क्या है? कोशिका भित्ति। इसी प्रकार से इसकी दो संरचना है, इसमें दिखाया गया है। ये है अंतर्भित्ति, प्राथमिक कोशिका भित्ति। अब इसमें जो प्राथमिक कोशिका भित्ति होती है, क्या होती है? कोनों पर मोटी होती है। जैसे कि ये लंबी सी साइड में दिख रही है तो यहाँ पे पतली है और इधर कोने में है जो, तो क्या है? कोनों पर मोटी है। हरित लवक क्या होता है? ये क्लोरोप्लास्ट अभी उसमें भी बताया है। और ये केंद्रक, रसधानी, कोशिका द्रव्य।